यह connection करना सही है यह गलत थीक है तो काफी भायों को मेंन्ट था दिखाते हैं आपको हमने यह सीडीज Connection करें हैं थीक है तो यह सीडीज Connection करने से क्या फरक परता है हमारे एम्पलिफायर पर और यह सीडीज बाइची की टॉप है और एकंद अग्ञाइब सकतर सभी है तो काफी ओंत जो पाहे dishon Bunu के बताऊ सी डियुक्षे जनைज के बारे में बताऊ-खराब और क्या फरकार पड़ता है है हमारे amplifier और क्या फरक पड़ता है हमारे speaker पर हमारे बारबार कराब होते हैं तो उनका region बता और और सिरीज कनक्षन और बैसे आम करते हैं तो पैरलर में होते हैं ठीक है तो करना सही है या मतलब गलत नहीं है तो इनी की बारे में बताऊंगा तो उससे पहले आपके जो कॉमेंट है दो चार उन्हें बता देता हूं और वीडियो में लाश तक बने रहे तो पहले कॉमेंट का जवाब देते हैं आपको तो यह सीरीज बोलते हैं से सीरीज हो गया तो हाई फ्रंस क्या है तो आपको कॉन से करना चाहिए औहों से सही होते हैं क्या फ़र्क बढ़ता है लावकर पर टो उससे पहले आपको को मेंट के जवाब दें जो कॉमेंट किया है अप लोगों ने तो भाई ने कॉमेंट किया है एक जह प Rough हजार वार्ट एंप्लिफायर है हमारा ठीक है और वह हम चला रहे हैं तो वह बहुत ज्यादा ही गरम पड़ रहा है हद से ज्यादा गरम पड़ रहा है तो आपका खराब हो सकता है आप पहले तो उसकी जो लगाई है हाइस में उसे चेक करो जाके उसमें अगर कहीं फाल्ट ह कर दो गया है यह मतलब रश्क है ठीक है तो आपका एंप्लिफायर बहुत ज्यादा हीट पड़ेगा ठीक तो जैसकी यह ने टर्वलेट है ठीक है और आपके मैं मतलब कोई सी भी नेटर पलेट हो और देख लेना है कई पर मतलब कोई वी रेश्क्टेंस या मतलब काइपस हमारे इस्टूमेंट में ही कहीं न कहीं होती है जिससे हमारा एंप्लिफार हीट पड़ता है प्लोटेक्शन क्लेप ओवरलोड और जो मतलब लाइट होती है हमारी मतलब वो आती है फल्ट तक की तो आप यह चीज़ें देखो आप सही से सांट चलाओ कनेक्शन देख लो नहीं होनी चाहिए उसके बाद अबल्टि कर अफ़ला नहीं होगी और तो आपकोkachर में अगर प्रॉबलम हो खराब हो सकता है तो हएं आपको यह हम बताये अगर मिक्सर में प्रॉबलम है ठीक है तो आपका । ऐसे खराब नहीं होगा अगर एप्लिफार में प्रॉब्लम है क्लान क्णता है क्ला एंफ एक साथ ऐसा हो तो भाई को कमेंट करो और जब आप जरूर देगा भाई तो शुरू करते हैं वीडियो और दिखाते हैं तो आपका एक चीज़ को द्यान रखना है कि आपने अगर ऐसे कर लिए ठीक है तो आपका नुकसान क्या होगा और क्या फायदा होगा ठीक है फिलाल तो कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है कोई दिक्कत नहीं है मगर एक बात रहेगी ऐसे में अगर यह स्पीकर खराब हो गया ठीक है तो साथ में यह भी बंद हो जाएगा और यह खराब हो गया तो साथ में यह भी बंद हो जाएगा ठीक है तो ऐसे करने से फरक यही पढ़ता है कि एक खराब होगा तो दोनों स्पिकर बंद होंगे ठीक है तो इस चीज़ का ध्यान रखना है बैसे जो भाई कॉमेंट कर रहे थे सीरीज करना सही है या गलत तो कोई दिक्कत नहीं है आप ऐसे करना चाहते हो तो कर लो फिलाल दिक्कत वही है कि आप पर डीजे बजाने जाते हो और आपका एक स्पिकर अगर खराब हो जाता है तो पूरा कॉलम बंद हो जाएगा ठीक है तो इस चीज़ का ध्यान रखना है और कुछ नहीं है ऐसे कनेक्शन में कोई प्रावलम नहीं होने वाली है और कोई प्रावलम आपको आती है तो आप कॉमेंट वाक्स में कॉमे लाइक एंड शेर जर्दू करें